हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होगे, अच्छे होगे, मजे में होगे और पॉजिटिव फील कर रहे होगे। आपको हमेशा ही पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपके लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अच्छा करता है, राइट। और आज की इस रीडिंग में हम देखेंगे आपके पर्सन की Aaj raat ki feelings आपके लिए, वो क्या सोचेंगे, क्या फील करेंगे, ठीक है। एकदम हैप्पी रहना है। यस, यहाँ पे नंबर नाइन है, आपके आपके पर्सन के बर्थडे में हो सकता है। आप जैसे कि आपके पर्सन की विश फुलफिलमेंट हो, ठीक है। आपके पर्सन करंट पे आपको अपनी जिंदगी में बिजी देख पा रहे हो, जो कि आपको देखकर इस पर्सन का जैसे कि दिल तो बहुत जल रहा है, आपकी जिंदगी में एंटर तो करना है, बात तो करनी है, लेकिन करंट पे शायद आपका ध्यान इनके ऊपर है ही नहीं, ऐसा इनको लग रहा है, ठीक है। आप इनको इग्नोर करोगे, ऐसी एनर्जीज इनको मिल रही है। क्या ये बात करे कि नहीं करे, क्या ये मैसेज करके देखे कि नहीं मैसेज करे, ये ऐसा सोच रहे हैं। इनको डर लग रहा है इस वक्त आपसे बात करने का, क्योंकि आप कंप्लीट अपने काम पे फोकस हो, अपनी जिंदगी पे फोकस्ड हो और आप बहुत ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स पा रहे हो, ठीक है। आपका फाइनेंस बहुत ज्यादा अच्छा हो रहा है, आप नई नई जॉब, आपके पास जैसे कि नई नई अपॉर्चुनिटीज आ रही है और आप बहुत खुश भी हो इस पर्सन के बिना। आपके पर्सन तो सैड है आपके बिना और इनको नहीं पता, इनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये इनकी सैडनेस आपके साथ शेयर कैसे करे, ये कैसे बताए कि आपके बिना इनका हाल कैसे है, ठीक है। इनकी नजरें झुकी हुई है, इन्होंने आपके साथ बहुत बुरा किया है, इस वजह से शर्मिंदा बहुत ज्यादा है, ठीक है। आज रात बहुत ज्यादा ओवर थिंकिंग रहेगी आपको लेके, परेशान रहेंगे, स्टॉकिंग एनर्जीज भी बहुत ज्यादा रहेगी, फोटोज वीडियोस देखे जाएंगे, सोशल मीडिया को चेक किया जाएगा और ऊपर से देखेंगे क्या तो बातें ऐसी इनको पता चलेगी। या तो अगर आप सोशल मीडिया पे कुछ अपडेट करते हो भी नहीं करते हो, करते हो या नहीं करते हो, लेकिन आपके पर्सन या तो किसी को पूछेंगे, ठीक है। या तो अगर आप एक वर्क प्लेस पे काम करते हो तो वहां से इनको कुछ पता चलेगा, जिससे कि इनको बहुत ज्यादा जलन महसूस होगी, ठीक है। ये चाह रहे हैं आपको अपने इमोशंस बताना, लेकिन बताने के चांसेस बहुत कम है क्योंकि इस पर्सन ने आपको टॉवर दिया था। इस पर्सन ने अपने सेल्फिशनेस के चलते आपको छोड़ा था, आपको रुलाया था, अपना फायदा देखकर इस पर्सन ने आपका दिल तोड़ते वक्त जरा सा भी नहीं सोचा था। ऐसा सेल्फिश पर्सन, इसी वजह से मैंने बोला कि इनकी आंखें झुकी हुई है, ये खुद से ही शर्मिंदा है कि ये ऐसे कैसे हो सकते हैं। Hundred percent third party situation इस पर्सन ने बनाई और करंट में जैसे कि थर्ड पार्टी को पीठ दिखाकर, जैसे कि करंट में जैसे कि थर्ड पार्टी के ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं, जैसे कि अपनी जिम्मेदारी समझकर उसको उठा रहे हैं, लेकिन इनका फोकस आपके ऊपर है, ठीक है। आज रात ओवर थिंकिंग बहुत ज्यादा रहेगी थर्ड पार्टी को लेके, जैसे कि थर्ड पार्टी को डिस्टेंस देना है क्योंकि सेल्फिश पर्सन है, ठीक है। उस टाइम पे भी इन्होंने सोचा कि थर्ड पार्टी, उस टाइम पे इनके लिए थर्ड पार्टी इंपॉर्टेंट थी और इन्होंने आपको छोड़ दिया, टॉवर ला दिया। और करंट में जैसे कि अपनी जिंदगी में बहुत ज्यादा नेगेटिव एनर्जीज को फेस कर रहे हैं, झगड़े, अनबन, बहुत ज्यादा गलत बातें इन दोनों के बीच हो रही है और टॉवर इनकी जिंदगी में एंटर कर रहा है, ठीक है। जो टॉवर इस पर्सन ने आपको दिया था वो टॉवर करंट में आपके पर्सन अपनी जिंदगी में झेल रहे हैं। जो सेल्फिशनेस इस पर्सन ने आपको दिखाई थी वो सेल्फिशनेस करंट में आपके पर्सन इस थर्ड पार्टी को या तो दिखा रहे हैं या तो ये थर्ड पार्टी आपके पर्सन को दिखा रही है, जिस वजह से आपके पर्सन को बहुत ज्यादा पछतावा हो रहा है। और जस्ट इस पर्सन ने आपके साथ जो किया करंट पे उनके साथ वही हो रहा है, ठीक है। बहुत ज्यादा खून के आंसू आपके पर्सन रो रहे हैं और ये पहुंचने के लिए भी इनके पास कोई नहीं है, ठीक है। या आपको दिल से जैसे कि सॉरी बोलना चाहते हो, कह रहे कि आप इनको माफ कर दो, क्या आपने दिल से इनको माफ कर दिया? क्योंकि आपने अगर दिल से माफ नहीं किया तो शायद ये जिंदगी में कभी खुश नहीं रह पाएंगे और ये खुश रहना भी नहीं चाहते। इनको अब आपके साथ खुश रहना है, ठीक है। इनका आज रात कंप्लीट फोकस आपके ऊपर रहेगा और अपने नेगेटिव एनर्जीज में जैसे कि बहुत ज्यादा आ, होता है ना, इनके एनर्जी लेवल डाउन रहेगा, डिप्रेस रहेंगे और ओवर थिंकिंग की वजह से रात भर सोएंगे नहीं। हंड्रेड परसेंट इनको पता है कि आप इनसे बहुत कुछ पूछना चाहते हो और करंट पे इनका जैसे कि अब तू जो भी पूछेगी मैं तुझे बताऊंगा, क्यों हुआ, क्यों आई थर्ड पार्टी, क्यों मैंने तुझे डिस्टेंस दिया, तुझे मैं क्यों सेल्फिश लग रहा हूँ, ये आपको इस तरह से सब कुछ एक्सप्लेन करना चाहते हैं। टू ऑफ पेंटाकल्स है यहाँ पे। हंड्रेड परसेंट ये पर्सन बहुत टाइम से आपके साथ बैलेंस, आपको बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत टाइम से जैसे कि समझाने की कोशिश कर रहे हैं आपको, शायद अपने घर वालों को, लेकिन ये कुछ समझा नहीं पा रहे, ठीक है। जितना एफर्ट्स लगा रहे हैं वो सारे एफर्ट्स कम पड़ रहे हैं और ये पर्सन जैसे कि अपने आप में हार रहे हैं। आपको ऐसा कुछ बताएंगे, आपको इमोशनली ब्लैकमेल करने के चांसेस है। इस पर्सन का कम्युनिकेशन आपको रिसीव हो रहा है, ठीक है। कुछ लोगों के पर्सन आपसे आज रात ही बात करेंगे, कुछ लोगों के पर्सन का मॉर्निंग तक मैसेज आ जाएगा, कुछ लोगों के पर्सन जैसे कि पूरा कल पूरा दिन में बात कर सकते हैं और कुछ लोग जैसे कि आठ दिन में आपको कॉल मैसेज आ जाएगा इस पर्सन का, ठीक है। ये पर्सन आपके सामने सरेंडर कर चुके हैं, आपको दिल से सॉरी बोलना चाहते हैं और ये सॉरी बोलेंगे, ठीक है। आपको अपने साइड से करना चाहते हैं क्योंकि आपके बिना इनकी जिंदगी कंप्लीट तहस नहस हो चुकी है, ठीक है। और देख लेते हैं यहाँ से क्या निकल के आता है, क्या मैसेज आते हैं यहाँ पे। Past life bad karma, yes, ये जो भी इनकी जिंदगी में करंट में हो रहा है, या तो इस पर्सन ने आपको जो भी डिस्टेंस दिया, ये तो इसी वजह से हो सकता है कि इन्होंने हंड्रेड परसेंट कुछ गलत कर्मा किया था, कुछ गलत किया था पिछले जन्म में, जो इनको इस जन्म में भुगतना पड़ रहा है अपने प्यार से दूर रहकर और थर्ड पार्टी में जाकर। थर्ड पार्टी जो कि इनको बहुत तकलीफ देती है, तो कुछ जिंदगी में बुराई किया होगा, तब कुछ जिंदगी में बुराई किया होगा, कुछ पिछले जन्म में बुराई किया होगा, नहीं तो शादी के बाद मतलब जो सोचा था वैसे तो कुछ हुआ ही नहीं है, कंप्लीट उसके अपोजिट होता चला गया है। तो क्या, तो फिर ये ऐसा सोच रहे हैं कि हंड्रेड परसेंट मेरा पिछले जन्म का बुरा कर्मा था, ठीक है। Not ready to give commitment, current पे भी आपको कमिटमेंट देने के लिए रेडी नहीं है। जैसे कि मैंने बोला ये बैलेंस करने की कोशिश बहुत कर रहे हैं लेकिन बैलेंस कर नहीं पा रहे हैं, परेशान है, बहुत ज्यादा एनर्जी लेवल डाउन है और आपको दिल से सॉरी बोलना चाहते हैं, ठीक है।
क्योंकि अगर आप इनको दिल से माफ नहीं करोगे तो शायद इनकी जिंदगी में कभी कुछ अच्छा नहीं होगा, ऐसा इनको लग रहा है। थर्ड पार्टी अट्रैक्टिव, आपको शायद ये लगता है कि थर्ड पार्टी बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव है, शायद आपसे खूबसूरत है, शायद अच्छी जॉब करती है, फाइनेंशियली अच्छी है, आपको ऐसा लगता है, और जिस वजह से आपके पर्सन वहां पे अटके हुए हैं। तो ये आपकी सोच है, तो आपको ऐसा नहीं सोचना है क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं है। आपके पर्सन थर्ड पर्सन के साथ बिल्कुल भी खुश नहीं है। ऊपर से इनको लगता है कि इनका ही कुछ गलत कर्मा था जिस वजह से इनको थर्ड पार्टी में जाना पड़ा, और ये कमिटमेंट देने के लिए इसी वजह से रेडी नहीं है क्योंकि जब तक ये थर्ड पार्टी हटेगी नहीं, ये आपको क्या कमिटमेंट देंगे, इस तरह की एनर्जीज है, ठीक है। You are horrible not good, आप गुस्से में इनको बहुत कुछ गलत सलत बोल देते हो, और यहाँ पे ओवर काइंड, ठीक है, या तो बहुत ज्यादा दया दिखा देते हो, मतलब बहुत ज्यादा इमोशनल, या तो बहुत ज्यादा गुस्सा आपके ऊपर सवार होता है। इस वजह से भी हो सकता है कि आपके पर्सन बार बार ऐसा सोचते हैं आपके पास आना, आपसे बात करना, लेकिन फिर डर जाते हैं। डर जाते हैं इस वजह से क्योंकि अगर आपके खिलाफ कुछ बोला जाए तो आप बहुत ज्यादा गुस्से में इनको गलत सलत बातें बोलना स्टार्ट कर देते हो, जिस वजह से इनको डर लगता है। और सेकंड थिंग, इनको लगता है कि ये सही नहीं है, ठीक है, क्योंकि आप उस टाइम पे कुछ भी नहीं सोचते हो कि ये मतलब प्लेस कौन सा है, आप बोल कहाँ पे रहे हो। अगर आप कॉल पे बातें कर रहे हो तो हो सकता है कि आपके पर्सन के बिहेवियर से सामने वाले को पता चले कि सामने वाला इसको कुछ गलत बोल रहा है, तो इस वजह से भी हो सकता है कि आपसे कांटेक्ट करते करते रह जाते हैं, ठीक है। इस तरह की एनर्जीज भी बन रही है। तो अगर ऐसा कुछ है, अगर आप थर्ड पार्टी के बारे में बहुत ज्यादा ऐसा कुछ सोचते हो कि थर्ड पर्सन अट्रैक्टिव है, इस वजह से आपके पर्सन वहां पे जाने के बारे में, वहीं पे रुकने के बारे में सोच रहा है और जो कि आपके पास आना नहीं चाहता, तो आप पहले अपने दिमाग से ये बात निकाल दो, ठीक है। आपको ये जानना है कि आपके पर्सन थर्ड पार्टी को करंट में बैलेंस नहीं कर पा रहे, लेकिन वो हंड्रेड परसेंट बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, आपको ये सोचना है, ठीक है। तो ये आपके पर्सन के Aaj raat ki feelings है आपके लिए। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको पर्सनल रीडिंग करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी, कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।